नमस्कार दोस्तों, इंसान के अंदर चार आदतें ऐसी होती हैं जो उसे असफल और दरिद्र बनाती हैं और इन आदतों की वजह से ऐसे लोगों के द्वार पर माता लक्ष्मी आकर भी लौट जाती हैं। इसलिए जिन लोगों के अंदर ये चार आदतें हैं, उन्हें इसे तुरंत बदल लेना चाहिए। धर्मशास्त्रों में धन की उपयोगिता के बारे में काफ़ी कुछ कहा गया है। धन को व्यक्ति का सच्चा साथी बताया गया है, जो दुख और विपत्ति के समय भी इंसान के काम आता है। इसीलिए धन को संचय करने के लिए, यानी कि बचा कर रखने के लिए कहा जाता है। लेकिन इंसान की कुछ आदतें उससे धन को हमेशा के लिए दूर कर देती हैं। ऐसे लोगों का जीवन हमेशा गरीबी में गुजरता है। दोस्तों, पहली आदत, ऐसा माना जाता है कि सुबह का समय बहुत ही बहुमूल्य होता है। हर इंसान को सुबह जल्दी उठकर इस समय का सदुपयोग करना चाहिए, लेकिन जो लोग इस समय की वैल्यू को नहीं समझते, वे देर तक अपना बिस्तर नहीं छोड़ते। ऐसे लोगों पर माता लक्ष्मी की कृपा कभी नहीं होती और उनके घर में हमेशा दरिद्रता का वास होता है। दूसरा, शरीर की सफाई के साथ साथ दांतों की सफाई और वस्त्रों की सफाई भी बहुत ज़रूरी होती है। जो लोग नियमित रूप से नहीं नहाते, दांतों की सफाई नहीं करते और स्वच्छ कपड़े नहीं पहनते, उन पर माता लक्ष्मी कभी प्रसन्न नहीं होती। ऐसे लोगों का सारा जीवन दरिद्रता और बीमारियों में गुजरता है। उनका काफ़ी पैसा इनमें खर्च हो जाता है और वो हमेशा दरिद्र ही बने रहते हैं। तीसरा, भोजन करना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, इसीलिए सभी को समय से भोजन कर लेना चाहिए ताकि हमारे शरीर में ताकत बनी रहे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरे दिन खाते ही रहें। हमें जीने के लिए खाना चाहिए, ना कि खाने के लिए जीना। जिन लोगों का दिमाग हमेशा खाने में ही लगा रहता है, उनके घर में धन नहीं टिक पाता और माता लक्ष्मी वहाँ से रूठ कर चली जाती हैं। चौथी बात, संसार के बड़े-बड़े काम मीठी वाणी से बन जाते हैं। जिन लोगों की वाणी मीठी होती है, ऐसे लोग सभी के प्रिय होते हैं और ऐसे लोग हर जगह पर मान सम्मान पाते हैं। ऐसे लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे अच्छे अवसर प्राप्त करते हैं और तरक्की पाते हैं, जबकि जो लोग हमेशा कड़वे वचन बोलते हैं उन्हें कोई पसंद नहीं करता। उनके आपसी संबंध लोगों के साथ अच्छे नहीं रहते हैं। ऐसे लोगों के पास माता लक्ष्मी आकर भी नहीं ठहरती। इसलिए दोस्तों, आप इन सब बातों का ध्यान रखें और फिर देखें कि आपकी ज़िंदगी में कितने अच्छे बदलाव आते हैं और माता लक्ष्मी कैसे आपके ऊपर अपनी कृपा बरसाती हैं।